हे गाइस, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो में। तो आज है मेरे पास ये, इसके अंदर है nakumatt, और आज मैं आपको nakumatt की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। जो भी आप लोगों के मन में सवाल है वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इससे nakumatt निकाल देता हूँ। तो कुछ इस तरह का होता है ये nakumatt, इसको रख देते हैं साइड में। कुछ इस तरह का होता है ये nakumatt। ये nakumatt किससे बनता है, कहाँ से बनता है, क्यों बनाया जाता है, इसको खाने से क्या होता है, खाने के फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। नीचे चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रख दो। तो चलिए बात करते हैं nakumatt की। ये जो nakumatt होता है ना, ये एक क्ले होती है, जैसे आपकी नॉर्मल क्ले होती है, जैसे कि आपने लाल mitti देखी होगी, और भी चिप चिकनी mitti होती है, जो mitti चिपचिपी होती है ना, वैसी टाइप की ये क्ले होती है। ये आपको नेचुरली ज़मीन पर मिलती है, बहुत सारी जगहों में ये मिलती है। इसका जो यूज़ होता था ये बहुत पहले यूज़ की जाती थी। जो पुराने घर आप लोगों ने देखे होंगे, पहाड़ों में आप देखोगे पुराने घर होते हैं, शहरों में तो नहीं होते, लेकिन जो पुराने घर होते हैं वहाँ पर इससे लिपाई पुताई की जाती थी। लिपाई पुताई मीन्स इसको पानी में डाला जाता था, इसका घोल बनाया जाता था और फिर वहाँ पर दीवारों में लगाया जाता था। वैसे करके पहले इसको यूज़ किया जाता था, औरतें इसको यूज़ करती थी घर की लिपाई पुताई में। पहले पुराने घर होते थे तो उनके लिए ये यूज़ किया जाता था। धीरे धीरे जब नए घर बनने स्टार्ट हो गए तो इसका काम भी ख़त्म हो गया। ये लोग इसको नेचुरल ज़मीन से निकाल कर लाते थे, बहुत सारे लोग अपने खेतों से निकाल कर लाते थे और इसको इसी तरह ही यूज़ किया जाता था। ये जो nakumatt होता है ये क्ले होती है, इसीलिए इसका यूज़ लिपाई पुताई में किया जाता था। उसके बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे लोगों ने क्या किया, इसको खाना स्टार्ट कर दिया। ज़्यादातर महिलाएं और लड़कियां इसको खाती थी, जितनी भी लड़कियां या फिर महिलाएं होती थी वो इसको खाती थी। तो जब वो उसको धीरे धीरे करके खाने लगी, वहाँ से उनको ये टेस्टी लगने लगी और फिर वहाँ से इनको धीरे धीरे करके इसकी आदत लग, लग गई। और जब इनको इसकी आदत लगी तो इसके बिना रह नहीं पा रही थी। तो उनको उन्होंने क्या किया कि वो डेली इसको निकालते थे, इसको रोस्ट करते थे। ये जो है ये सेमी roasted है, ये फुल roasted नहीं है। फुल roasted बिल्कुल black होती है, ये आधी रोस्ट है और आधी रोस्ट नहीं है। तो इसको रोस्ट किया जाता था आग में और वहाँ से फिर इसको निकाल कर खाते थे। और ये टेस्ट में बहुत अच्छा होता है। जो लोग भी इसको खाते हैं उनको पता है कि ये टेस्ट में अच्छा होता है। जिन लोगों के शरीर में आयरन या कैल्शियम की कमी या फिर पिक्का डिजीज़ होती है उनको ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता टेस्टी लगता है। लेकिन जिन लोगों को ये सारी प्रॉब्लम नहीं होगी उनको ये टेस्टी भी नहीं लगता है और अच्छा भी नहीं लगता है खाने में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है। जब आप लोग इसको पहली बार खाओगे या फिर जब इसको पहली बार खाया जाता है तो ये आपके मुंह में फंस जाता है, जिससे वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें करता है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका यूज़ सिर्फ इसीलिए करता किया जाता था पहले के ज़माने में, सिर्फ इसकी लिपाई पुताई करने के लिए किया जाता था। इसके अलावा इसका कोई भी यूज़ नहीं होता था।
और जितनी भी औरतें इसको खाती है, अब तो इसको ट्रेंड के लिए खाया जाता है, क्योंकि अब तो क्या है ऑनलाइन ही ईजिली मिल जाता है, लोग इसको फैक्ट्री से लाते हैं और डायरेक्ट इसको सेलर डायरेक्ट बेचते हैं और वहाँ से लड़कियाँ इसको खाने लग चुकी है, औरतें खाने लग चुकी है। इसके पीछे का रीज़न यही है कि इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई जा रही है, जिससे ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है और लड़कियाँ और औरतें इसको खाने लग चुकी है। लेकिन इसको खाना बिल्कुल भी सही नहीं है। ये देखने के लिए ये लगता है कि ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं करती होगी, लेकिन ये बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम करती है और बहुत ही बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स ये करती है, क्योंकि ये चिपचिपी होती है तो सबसे पहले आपके मुंह में जब चिपकेगी तो वहाँ पर प्रॉब्लम करेगी, कैविटीज़ करेगी और आपके मुंह में बहुत सारी प्रॉब्लम करेगी, छाले करेगी और उसके बाद आपके गले में ये प्रॉब्लम करेगी। उसके बाद जब ये आपके पेट में जाएगी तो वहाँ पर ये ब्लॉकेज कर देगी, डाइजेशन की प्रॉब्लम करेगी और वहाँ पर बहुत सारी ये दिक्कतें करती है। आपके पेट में इन्फेक्शन इससे हो जाता है, अल्सर हो जाते हैं और भी बहुत सारी इससे प्रॉब्लम होती है। उसके बाद ये पेट में इन्फेक्शन करता है, जिससे वो इन्फेक्शन बढ़ता है और उससे बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम आप लोगों के लिए होती है, जिसका ऑपरेशन भी कराना पड़ता है और ऑपरेशन भी होता है। और उसके बाद ये आपकी किडनी में जाकर वहाँ पर स्टोन कर देती है, किडनी ब्लॉक कर देती है, जिससे किडनी फेल होने के भी चांसेस होते हैं और वहाँ से डेथ भी हो सकती है। इसके कारण अगर आप इसको खाते हो तो आपके शरीर में खून की कमी भी होगी और आपके बाल झड़ने लग जाएंगे, स्किन खराब हो जाएगी, बहुत सारी इससे प्रॉब्लम होती है और अभी भी लोगों को हो रही है, लड़कियों को हो रही है, औरतों को हो रही है, इससे बहुत सारी सीरियस प्रॉब्लम होती है। तो देखने के लिए ये बहुत ही छोटा सा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन जब आप इसको खाओगे आपको इसकी आदत लग जाएगी। जब आदत लग जाएगी तो आप इसको छोड़ भी नहीं पाओगे और प्रॉब्लम आपको बहुत सारी ये करने वाला है, तो इसको नहीं खाना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके फ़ायदे क्या होते हैं। इसके फ़ायदे थोड़े बहुत होते हैं, क्योंकि अगर आप गूगल पे सर्च करोगे, अगर आप इतना सा nakumatt खाओगे जब आपको एसिडिटी होगी तो ये एसिडिटी में राहत देता है, सिर्फ इतना सा। अगर आप बहुत सारा एक साथ खाते जाओगे या फिर हर दिन खाते जाओगे तो ये प्रॉब्लम करेगा, थोड़ा सा ये प्रॉब्लम नहीं करता है, लेकिन बहुत सारा अगर आप खाते जाओगे तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स करता है और जिससे आपको बहुत सारी परेशानियाँ होती है। तो ये था nakumatt के बारे में। ये आपको कहाँ मिलता है मैं आप लोगों को बता दूं, आजकल तो ये आपको ऑनलाइन कहीं भी मिल जाएगा, अमेज़न पे, फ्लिपकार्ट पे, मीशो पे, कहीं पर भी मिल जाएगा। और अगर आप इसको ऑफलाइन लेना चाहते हो तो आपको डायरेक्ट या तो फैक्ट्री से लाना पड़ेगा, या कुछ जगहों में ये लोगों इसको खोद कर निकालते हैं, फिर खुद ही अपने घर में रोस्ट करते हैं, फिर बेचते हैं या फिर कुछ खाते भी हैं। और कुछ जगहों में ये क्या करते हैं कि ये बेचते हैं, जैसे कि शॉप्स में ये बेचते हैं, वहाँ से आप ख़रीद कर ला सकते हो। और कुछ लोग सेलर बने हैं, वो भी इसको डायरेक्ट फैक्ट्री से उठाकर आप लोगों को बेचते हैं। तो बहुत सारे तरीकों से ये आपके पास पहुंच जाता है, लेकिन जो ये nakumatt होता है बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, इसलिए ये नहीं खाना चाहिए। तो ये थे कुछ सवालों के जवाब जो आपके मन में आते होंगे। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल आ रहा है तो नीचे कमेंट करके मुझे सवाल आप लोग पूछ सकते हो, मैं आप लोगों को इसके बाद जो वीडियो है उसमें आप लोगों के सवालों के जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से लाइक करके रख दो। नीचे चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रख दो। मैं आपके लिए आगे भी ऐसी और भी वीडियोस इस चैनल पर लाता रहूँगा, तो इस चैनल को जरूर से अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। और नीचे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि क्या आप लोग भी इसको खाते हो। अगर आप लोग इसको खाते हो तो आपको इससे क्या क्या प्रॉब्लम हुई है आप लोग जरूर से कमेंट करके बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पे यहाँ पर दो वीडियोस आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो।